जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक बुकलेट है। यह बुकलेट आपको बता दें कि पीजीटी, आपको बता दें कि PGT eleven twelfth, eleven twelfth का है। इसमें हम General Paper का डिस्कशन करेंगे कि BPSC के द्वारा फाइनल आंसर की में किसका क्या आंसर लिया गया। आपको बता दें कि BPSC ने कल ही इसका आंसर की पब्लिश कर दिया गया। जो भी चेंज किया गया अपने whatsapp group के माध्यम से हम आपको अपडेट किए थे। फिलहाल यह वीडियो हम बुकलेट पर आंसर के साथ इसी कारण बना रहे हैं ताकि आगामी जो TRE 4 वैकेंसी आएगी, पीजीटी के लिए जो भी अभ्यर्थी तैयारी कर रहे हैं उसको क्वेश्चन का अंदाज़ा लग जाएगा। क्योंकि साथ में साथियों आपको हम बता रहे, बता दें कि इस वीडियो में आपको हम बुकलेट पर आंसर बताएंगे, सारा हाईलाइट कर दिए हैं। फिलहाल इस वीडियो में हम लैंग्वेज पेपर का डिस्कशन नहीं करेंगे, बस General Paper का डिस्कशन करेंगे कि इसका क्या आंसर लिया गया है BPSC के द्वारा। देखते हैं यहाँ पर हम 31 नंबर से देख सकते हैं, 31 से 70 तक आपको पता है कि, अ, General Paper का, अ, जो क्वेश्चन है वह दिया रहता है। उसके बाद आपको बता दें कि आपके सब्जेक्ट का क्वेश्चन रहता है, इलेवन ट्वेल्थ का है या General Paper. देखिएगा 8 मैथ पूछा जाता है। हम आपको बता दें कि मैथ का केवल आंसर यहाँ पर देख सकते हैं कि BPSC के द्वारा 31 नंबर का जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा x plus one by x square, uh, whole square है का मान क्या लिया गया है, इसका आंसर ई बता दें आपको लिया गया है BPSC की ओर से। नेक्स्ट क्वेश्चन 32 नंबर में देख सकते हैं कि एक लेख पीसी से 10% अधिक पर है, यदि 10% की छूट की अनुमति है तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है। इसका आंसर 1% हानि BPSC के द्वारा फाइनल आंसर की में लिया गया है। अगर आप TRE 4 का तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेहद हेल्पफुल होगा क्वेश्चन किस प्रकार से आ रहा है BPSC में। साथ ही आपको बता दें कि 33 नंबर क्वेश्चन है, पूर्ण घन प्राप्त करने के लिए 81 को किस संख्या से विभाजित किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए 3 आंसर इसका लिया गया है। दो पूर्ण संख्याओं के बीच का अंतर 66 है, दोनों संख्याओं का अनुपात टू अनुपात पाँच मतलब दो अनुपात पाँच टू रेशियो फाइव है, दोनों संख्याएं हैं, इनमें से कोई नहीं, इसका आंसर ई लिया गया है BPSC के फाइनल आंसर की में। एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में कोण ए और कोण बी का अनुपात एक अनुपात दो है, तो कोण ए का मान आपको बता दें कि BPSC के द्वारा आंसर सी 60 डिग्री लिया गया है। अगला देखिएगा यहाँ पर नेक्स्ट, एक बेलन की ऊंचाई जिसकी त्रिज्या 7 सेमी है और कुल सतह क्षेत्रफल 968 सेमी है, इसका आंसर ए नंबर 15 सेमी लिया गया है। नेक्स्ट 37 नंबर क्वेश्चन जो देख सकते हैं कि इसका आंसर ए लिया गया है, सी नंबर। आगे एक सी नंबर। 38 देख सकते हैं कि एक्स और वाई का व्युत्क्रमानुपाती है, यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन लिया गया है एक्स वाई स्थिरांक।
फिर फिजिक्स का क्वेश्चन एक है, इसको आप क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, इसका आंसर बता दें आपको 25 लिया गया है। आंसर जो चेंज किया गया वो भी आपको हम बताएंगे। 40 नंबर में देख सकते हैं कि 8 ओम प्रतिरोध का कोई विद्युत हीटर विद्युत मेंस में आ, दो घंटे तक 15 एम्पियर विद्युत धारा लेता है, हीटर में उत्पन्न ऊष्मा की दर क्या होगी? इसमें से कोई आंसर नहीं लिया गया है, ई नंबर लिया गया है। अगला जब क्वेश्चन देखिएगा आप, किसी शब्दकोश में लिखे छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पद लेंस कौन सा लेंस पसंद करेंगे? आपको बता दें कि इसका आंसर बता दें कि ई नंबर लिया गया है। हालांकि इससे पहले जो आंसर की फर्स्ट था इसी में से कोई एक लिया गया था, फाइनल आंसर की में ए लिया गया है। निम्नलिखित में से कि, आ, किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो इसका आंसर डी लिया गया है, एक से अधिक, जो कि BPSC के द्वारा शायद गलत लिया गया है इस बार भी। यहाँ पर दृष्टि पटल आंसर होना चाहिए सी नंबर। आगे देखिएगा 43, निम्नलिखित में से कौन सा मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? यहाँ पर शुक्रवाहिका इसका आंसर सही होगा। परागकोश में होते हैं परागकण, यहाँ पर सी नंबर आंसर BPSC के द्वारा लिया गया है। अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, ईस्ट में option number B. Next question देखिएगा आप, यहाँ पर देख सकते हैं कि अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का प्रयोग किया जाता है? तो प्रति अम्ल यहाँ पर सही आंसर होगा, एंटी एसिड। सीएए के अंतर्गत नागरिकता प्रक्रिया के लिए आवेदन और निष्पादन किसके द्वारा किया जाता है? तो इसमें से एक से अधिक आंसर लिया गया है डी नंबर, डाक विभाग द्वारा, जनगणना द्वारा, केंद्रीय सुरक्षा आईबी द्वारा। तो इसका आंसर सही हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन 48 नंबर देख सकते हैं कि निम्न में से किस देश में भारत ने अपना यूपीआई चालू किया? तो यहाँ पर चालू किया तो यहाँ पर मॉरिशस इसका सही आंसर हो जाएगा। इसरो द्वारा 2024 में अंतरिक्ष यात्रियों सहित भेजने वाले अंतरिक्ष यान का नाम है गगनयान, यहाँ पर बी नंबर आंसर सही है, करंट अफेयर से लिया गया है। कौन सा देश जी सेवन का सदस्य नहीं है? यहाँ पर बता दें आपको रसिया सही ऑप्शन यहाँ पर BPSC के द्वारा आंसर लिया गया है। जब देखिएगा यहाँ पर इक्यावन नंबर में हरित हाइड्रोजन प्राप्ति का कौन सा तरीका है? यहाँ पर सही ऑप्शन बता दें कि इलेक्ट्रोलाइसिस आंसर लिया गया है। कौन सी तकनीकी मृत को पुनर्जीवित दिखलाती है? तकनीक। तो यहाँ पर बता दें आपको बावन नंबर आंसर को डिलीट कर दिया गया है, क्वेश्चन को ही डिलीट कर दिया गया है, इसका कोई आंसर नहीं होगा। तिरपन नंबर में देखिएगा 2024 में जीवित सूचकांक आकलन में कौन सा देश भारत से बेहतर है? यहाँ पर बता दें कि पाकिस्तान। लाइफ स्टाइल का बात किया जा रहा है। आप किसानों के हित में गांधी जी ने 1917 में चंपारण सत्याग्रह किसके सहयोग से किया था? तो यहाँ पर राजेंद्र प्रसाद सही ऑप्शन हो जाएगा। चंद्रमा सदृश ग्रह कौन सा है? चंद्रमा की तरह दिखने वाला, तो यहाँ पर बता दें आपको बुध है। जीवाश्म के आधार पर मानव उत्पत्ति केंद्र कौन सा था? तो अफ्रीका की रिफ्ट वैली घाटी। यहाँ पर देखिएगा संतावन नंबर क्वेश्चन, भारत में शुष्क बिंदु बिस्ती मिलती है, एक से अधिक आंसर बता दी इसका लिया गया है डी नंबर। बिहार में किस जिले में धान का उत्पादक सर्वाधिक होता है? यहाँ पर बी नंबर, यहाँ पर रोहतास सही आंसर होगा। आगे है तेहराइन किस पर्वत पर स्थित है? तो अलबुर्ज सही आंसर हो जाएगा। आपको बता दें कि इसका आंसर BPSC TRE फर्स्ट मतलब BPSC TRE 3 में फर्स्ट प्रोविजनल आंसर की में दूसरा लिया गया था, लेकिन अभी चेंज करके दूसरा आंसर लिया गया है। भारत में पूर्वी घाट की सबसे बड़ी चोटी कौन सी है? तो इनमें से कोई नहीं आंसर लिया गया है। आगे देखिएगा, इनमें से कौन सा कथन वनस्पतियों और जीवों की कमी का वैध कारण नहीं है? ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा, चराई और जलने की लकड़ी का एकीकरण। बिहार के किस जिले में रेशमी वस्त्र का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो यहाँ पर हो जाएगा भागलपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन जब देखते हैं यहाँ पर अगला, जालियांवाला बाग हत्याकांड के दौरान भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड सही आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे डब्ल्यू सी बनर्जी। यहाँ पर बहुत ही आसान क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसको grand old man of India के नाम से जाना जाता है? तो दादा भाई नौरोजी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन से आंदोलन एम के गांधी द्वारा शुरुआत किया गया था? इसमें से एक से अधिक सही ऑप्शन होगा, तीनों है यहाँ पर महात्मा गांधी के द्वारा। बारदौली सत्याग्रह के नेता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा होम रूल आंदोलन का से संबंधित नहीं है? तो इनमें से आपको बता दें कि ई आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा फिर जो उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, 69 को डिलीट कर दिया गया है। आ, किसने 1920 में बिहार प्रादेशिक कांग्रेस कमेटी का स्थापना किया था? इनमें से कोई आंसर नहीं होगा क्योंकि क्वेश्चन ही गलत पूछा गया है। लास्ट क्वेश्चन देखिएगा सत्तर नंबर 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना बिहार के बिहार में किसके द्वारा की गई? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती। साथियों यह General Paper था, टीजीटी मतलब इलेवन ट्वेल्थ का। आप इससे अनुमान लगा सकते हैं किस प्रकार का क्वेश्चन आ रहा है, या अगर आप एग्जाम दिए हैं तो आपका कितना मार्क्स General Paper में बन रहा है, ज़रूर अपना मार्क्स शेयर कीजिएगा।